एंसीसी को आप लोग हलके में लेने की गल्ती नहीं कीजेगा यह आपको इस उमर में इतना डिसिप्लीन बना देता है कि आने वाले दस साल बाद आप लोग का इसका अनुबाव होगा है इतना आगे लेकि जाना इसको आपकी जिम्हेदारी बनती है कि अपनी बटालियन का नाम को पूरे इंडिया लेबल पे अपने बटालियन के नाम को रोसंग करना है हमको आज भी याद है कि जब हम NCC लियत है तो उस समय जब NCC में वर्दी डिस्ट्ट्ब्यूट की बात हो रही थी अब वर्दी निलेगी तो इतना वर्दी हम लोगे टाइम में जितने लड़के थे उससे थोड़ी सी वर्दी कम थी तो हम लोगों को लगा कि पहले जाएगा तो हम लोग कूरी तरह से भीड में लाइन लगा के खड़ेते लों परदी लेने के लिए तो उस टाइंग हमारी जो प्रिंस्पल्स आपते उनसे थोड़ा सा इंट्रेक्शन मेरा ठीक टाक हो जाता था वहम लोगों को पीजिक्स पढ़ाते थे तो लाइन में जब हमको पहले क्या था कि लगना था कि एंसी सी में बहुत ज़्यादे लोग आगी जाके नहीं कुछ कर सकते हैं उस समय हमको बड़ा बुरा लगाता इस चीज़ को कि मेरी दिल से ख्वाइस थी बश्पन से ही कि हमको भॉज में जाना था अब में जाने के लिए जैसे मैच खेलने क तो तो दो हमको लगा कि वही सब्सक्राइब कि तुम क्यों जाना चाहते हो तो फिर हमने सोचा था कि जिन्दगी में कुछ ऐसा हो गा कि जो उन्हें बताएंगे जाने के बाद कि सब्सक्राइब इसलिए न्टिया के लिए गये वहां पर आपको पता है कि उसमें मेडिकल होता है तो मेडिकल में मेरा हाथ देखेंगे नो यह गजट का तेहला है तो हमको पहले पता नहीं था हम आपे लेकिन तैयारी तो हम लोगी फौज की थी तो जो डिसिप्लीन एंसी सी ने दिया उस डिसिप्लीन को आज भी हम लोग फॉलो करते हैं कैंप का दिन जब सर तो जब करनल साब हम लोग का एक छोटेस जशाब का तो हैड़कॉर्टर में लुटार में लुटार नहीं थी और हैड़कॉर्टर को एंसी के रिक्वार्मेंट की इसाब से पनाए जाता है बट वह तो नॉर्मल सा कॉलेश था वहां करनल साब का टेंट लगाना पिर जब आते थे इंस्पेक्शन में तो हम लोग ने काभी मेहनत वहर करते हैं रात में असे हो गया कि अभूमन साथ में आठ वे दिन आते हैं लोग इस प्रेक्शन के लिए जो हैड़कॉर्टर में जो टेंप नहीं होता है वहां पर तो जब करनल साब आए तो हम लोग रात में दिखेगा तो आपको याद आएगा ये दिन तो बहुत खुशी होगी तो आप लोग भी मेहनत कीजिए ये उमर जो है न ये बहुत जादे आपने उर्जा देता है इस उमर में आप बहुत मेहनत कर सकते हैं लेकिन इस उमर में यदि आप समय को गमा देते हैं मतलब आप अ या तो फिर छोड़ दीजे मतलब असमंगस की जीवन में नहीं रही है और सेना में आपको NCC में इतना दृड़ संकल दे देता है कि ऐसा कोई चीज नहीं है जो आप उसे ग्रांट नहीं कर सकते हैं लेकिन अभी के समय में क्या है कि यंग एज है आप ले यंग एज में कुछ चीजों को थोड़ा सा साउधानी से रखना पड़ता है आज किल समय डिस्ट्रेक्शन को मैंटेन करना मतलब उसको मैंनेज करना बहुत ज़रूरी है मोवाईल आ गया आजकल लड़के लग मोवाईल से बहार नहीं आ रहा है मोवाईल से बहार निकलिए अभी इस उमर में खोड़ा सा पढ़ाई पर भी ध्यान दिजिए आपको डिसिप्लीन देगा इसके साथ आपके लिए बहुत सारे रास्ते हैं यहां से एंडिये हैं सीडिया से आप किसी भी किल्ड में जाहिएगा एक नॉर्मल लड़के से जादे डिसिप्लीन आप अपने आपको आप लोग SLR, LMG और इंसास यह तो बस ऐसे मतलब प्रेक्टी से फाइरिंग के लिए यह सब थोड़ी मिलेगा है, LMG फाइरिंग करे गया आपको तो छोटे गन फाइरिंग करने के लिए मिल देंगे, फाइरिंग नहीं आपके पास यहां अवेलेबल है, तो अभी के वक्त यह सब डिस्ट्रेक्शन से बचिएगा, मोबाईल वगरा के दुनिया से बचिएगा, पहले गांदी जी के तीन बंदर थे, एक का काना था बुरा मत सुनो, बुरा मत देखो, बुरा मत बोलो, अब चौथा बंदर आया है, मोबाईल लेके बइठाया हूँ, कुछ भी नही हूँ वहाँ में, वह बइठाया क्या लेके? मोबाईल लेके, तो भी आप में उच्छा बंदर बनने की पोसेस्स नहीं की जएगा, अपने आपको श्तुधारी, यही वक पहर रहाँ आगे आज से दो साज, तीन चार साल बार आपको कोई बोलेगा भी नहीं आते, क्यूकि वादा करते हैं, जीले में सबसे उचा सा आपका होगा आपको, और माबापने की इस उमीद हो देगा आपको, इस उमीद से आपको शाल करना है, इस कम एज में जितना मेहनत कर लिजे, बहुत बेतरीन रहेगा आप लोगों के लिए आपको, फोड़े थोड़े चीजों को तोड़ा सा समाल के रहेगा, इस एज में लड़के लोगों की तोड़ी सी गलत रास्ते पे भटक जाते हैं, पैसे का दुर्पियोग करने लगते हैं, दिखिए कोई गरीब अमीर ये सब चीजों से हट के रखेगा, विद्याथी जीवन जीने के लिए, जितना सिंपल अबिए पैसे के पास अपनी जुखान नहीं होती है, लेकिन जिसके पास पैसा होता बहुत बोलता है, भाइसे का स्कतर बचालें, कल हम तुम्हें बचा लेंगे, तो पैसा और समय गया बहुत अच्छे से कि लिए अपकोर है, ठोड़ा एंगच में क्या है, तोड़ा सा आ यह चोटे मोटे गाव में तुटु मैमे वाली लाई से क्या मतलब बनता है यांग एज में थोड़ी भासा का ध्यान रखिएगा आपनों क्योंकि हम लोग तीन साल में सीख जाते हैं बोलना और पूरी जिंदिगी सीखते रहते हैं कि बोलना क्या है इसलिए भासा सही ध्यान और गुसा पर कंट्रोल बहुत जरूरी है यांग एजवाले को हम विशेश करके बोलते हैं थोड़ा सा गुसा पर कंट्रोल रखिएगा क्योंकि गुसा वह जड़ है जिसके पीड का नाम है अहंकार जब आप गुसा होते हैं तो आपने अहंकार जलकने लगता है जैसे आप देख्या गदहे के रेस में आप फ़स्ट भी आते हैं तो गदहे का लाएंगे क्या बाइदा इसी रेस का यहांप बीना मतलग के आप तूतू मैंने कीजिए अगर आपको किसी को जवाब ही देना है तो कंदे पर इस्टार लगा के जवाब दीजे उसके पास देखो आपको नौकरी तो मिली जाएगी जीवन जी जाएगा लेकिन जो रियल में लाइफ है वह फोज ही आपको देती है चाहिए वो जो जिंदगी के हर हिस्से लोग कहते है भारत मेरा कैसा जीजिए फोज में जाएंगे आपको कमुबेस पूरा भारत देखने को मिल जाएगा कश्मीर के बर्बीले पहाड से लेके थार का वो मरुवस्ता जहां पापड रख दीजिए के बालू पे ना तो भुषीक जाता है पापड आग लगाने की जरूवत नहीं है वहाँ पे जेब में लेके पापड घूमते रहो सेख के खाले ना वहाँ पे और वो फुरुवत्तर के जंगल से लेके बाड का मैदान चटीय छेट से लेके पूरा भारत देखने को मिलता है और आपको इसी वर्दी के साथ और कंदे में जब दो तारे लगेंगे ना तू जिन्दा इसकाई उस आस्मान के लाशो कारें से जागे रहे हैं अपने खंदों पे वो इस्टार लाइए और माबाप को देखिए बुढ़ापे में उनके दस बीमारिया ऐसे भाग जाएगी बीना दवा के माबाप और सिक्षाट क्या चाहते हैं आपसे आपका नाम रोश माफा चाहते हैं कि अन्हाप लोग इतने आगे जाएं कि आनेवाले कल के समय हम आपके ओपिस में तो आप लोग से पूछ के आना पड़े मेर कमिंग सर उससाम्य हम लोग को बहुत गर्म महसूस होगा हम लोग क्या चाहते हैं इतनी बुलंदियों पर जाएं था कि फॉक्र कैंक में आके हम मीटिंग किये यह यादगार बन जाए आप लोगों के दिए तो इस चीज को आप लोग अपने मन में ठान के रखेंगा कि यह जीवन मिला है यह कलम की तरह है जीवन कलम की तरह इससे पहले कि इस कलम की स्याही खतम हो एक ऐसी कहानी लिख दें कि सजियों तक कहानी को लोग पढ़े हैं तो इस एज में आप लोग तुछा अहंकार को कम रखेंगा बहुत बार होता है ना तुटु में में के जगड़े क्योंकि स्टूडेंट लाइट को हम लोग भी जिये वाप पर ऐसा लगता था कभी जगड़ा हो जया तो भारत पाकिस्तान वाला इसको घर तक में आप लोग को इंप्लीमेंट करना है हर चीज को एक दम मतलब जो आपका अगल बगल के सराउंडिंग्स को क्लीन रखना अपने आप में डिसिप्लीन रखना टाइम का पंक्चुल होना यह सबसे बड़ी चीज है अगर कोई फॉज में अगर कोई चीज एक बजे है न तो एक बजे होगा पांच बजे तो पांच बजे बड़ी चीज और आज के समय में समय का मैंजमेंट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि समय के पास इतना समय नहीं है जो आपको दिवारा समय देगा आपको आज आप समय को बरबाद कीजिए ने कल पक्का आपको संभी ने बज़्बन का बात याद कि हम लोग एनुन कलिचू में जो रात में कान्टिंग हो रही थी सिंखनी तो वह लइन सबसे लंबी थी और थे और कि में ऊस्सलिंग में सबसे पीछे उटे लगी हुए प्いき आभी पीछे लड़के बात कर रहे थे सब अब बात करेंगे तो भी विश्टर तो होगा ना तो हम लोग में नेपाल के थे हावलदार थापा कर तो नेपाल के थे और बहुत इस्टिक थे वो छड़ी लेके आए और पूरे राउंड करने लेके पीछे से अच मेरे क्लास की लाइन तो सबस लंबी थी और हम सबसे पीछे था हमारी नजर पढ़ गई और बाप यहां तो यह लेकर आए पीटना चालू कर दिये हैं और वो ना पीट रहे थे सबको तो मेरे आगे वाला लड़का बहुत बोलगा था हमको लग यह पक्का पीटाने वाला है और हम देख लिए हम उसको क भाय पीछे से आने के बाद बात कर रहा है उसको पता नहीं था हमसे कुच रहा है भाई को पुन का गुस्टा साथो आसमान पर हमको कहीं इसको पकड़ यहां पर उसको इतना घुलतिया मर रहा है इतना दोड़ाया गया उसके बास वह आज भी डिसिप्लीन रहता है आज भी उसे पुझे भाई कहीं निखाना दोड़ाया मुची दिन कसम खाली तो छोड़ देंगे आ आप लोगों कभी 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 अगर अगे बढ़ते रहने के ऐसे इतना मेहनत कीजिए ताकि आने वाले समय में हर बटा आपके बटालियन को आप पे गर्वो कि यह लड़का हमारे बटालियन का था हिंदुस्तान लेबल पर आपको आपको नाम को ले जाना है अभी सर जैसे बता रहे थे कंडल सो कि खान सब चीजों को बहुत चीज बहुत आसानी से समझा देते हैं यह सब चीज में हम लोग को बच्पन सी जब लोग NCC में आए वहां से सीखे तो देखा गया कि कितना भी टॉफ चीजे क्यों नहों आर्मी वालों के चेहरे तो कोई सीका नहीं रह है आप पर तो यह साथ जगों को आप लोगों को अपने साथ भी रखना है और आने वाले समय में आप लोगों को भी अपने बटालियन अपने गाहों सार महले का नाम को रोसल करना और पूरे विस्ट भारत लेबल पर इस तीज को आगे ले जाना है NCC के पास बहुत ही अपार संभावना है चीजों को सहीं करने की आज भी देखिएगा जब कोई बड़ा और्गनेजिसन होता है जैसे कुम्ब का मेला हो गया या फिर बिहार में छट हो गया उस समय भी ट्रैपिक की जिम्मेदारी घाट के आप लोग बहुत बखूबी आने वाले कल के यह वहीं सिपाही हैं जिनके हाथों में देश की कमान होगी इतना डिसिप्लीन आपके अंदर होना चीजिए अभी कुछ दिन अभी सलेबस भी कमो बेस वैसे ही है तो हम लोग के समय का ताव दो दिन तो दो दिन हम लोग के ताइम पे शुरवात में नो हम लगने लगता है यह कैसी होगा कदम ताल यह सब चीजे होगी लेकिन दीरी दीरी इतना इंट्रेस्ट जग गया फिर कैम्क में जब हम लोग जाने लगे तो बहुत सारे लड़के का कहना था कि तुम कैम्क में जा रहा है पढ़ाई छोड़के ऐसा इसा बात बोलते थे लो का कहा कि वहता है निए उन लोग से माज पुछते कौन सा तुम नासा का भर गया निए भी या तुम कैम्क में नहीं गया था आप हम केवल कुछ दिन दस दिन छोड़के गए थे दस दिन के बाद आए ना तो उस चीज को हमने मैनेज कर दिया और यही मैनेजमेंट हम उस दस दिन में सीखे थे कि जो हमारी सब्सक्राइए पूरा करना है चाहे वह समय हम अपने सोने के बचे हुए समय से काट की क्यों न पूरा करें लेकिन हम उस्टीज को पूरा करें आपद तो आप लग भी अगर कैंप में आए तो आपने उस जिम्मेदारी से मत भूलिएगा क्योंकि आपको हर चेंट में आगे लेकिन इदर देखिएगा दस सालों से हर कोई पढ़ाना चाहरा है अब कोरोना के बाद सब लोग को देखिएगा आज आपके गाव में कोई यह नहीं कहेगा कि अब हर व्यक्ति पढ़ाना चाहरा है और हमने का भी उद्देश ही जाई था सिख्चा को इतना सस्ता कर दियें कि हर लोग पढ़ने लगी लेकिन इससे आप लोग के लिए क्या हो गया अब हर इंसान पढ़ने लगा है तो कंपिटिशन पहले से बहुत जादे तफ हो गया तो आप लोग को इन भी चीलों को आप सा करता है तो थोड़े इस सब चीजों के भी ध्यान दीजेगा आप प्रॉपर नींद लेते रहें क्योंकि अगर आप जगे रहेंगे न कभी अच्छा से काम नहीं कर पाएंगे लेट सबोज कि अगर किसी उस सुबह उठने में बहुत दिक्कत हो पारी है उसके जबर जबर पूरा दीन बर उपागल होते रहें लेकिन अपको दीन बर इतना हम लोगों को तो एंसी का आज भी याद हो का दीन इतना जान ले लिए जाता दीन बर में कि विश्टर पर जाते पता ही नीम कवा गया है और इसे सोजाता है मेरे बगल में एक लगा था तुराथ को उटके लेकिन अगर रेगुलर डेज में आप प्रपर नीद लीजिए का तो क्योंकि पढ़ाई लिखाई बहुत जादे जरूरी है एक अच्छी इंसान बनने के लिए देखिए शिक्चा का मुख उदेश नौकरी पाना नहीं है शिक्चा का मुख उदेश एक काबिल इंसान बनन ताकि सड़क पर चले तो यह केवल वह नहीं जंगर्णा के काम में नहीं पढ़ाई लिखेंगे नहीं तो पर जंगर्णा काम में यह और का करिएगा वईसे भी हम लोग इतने आगे जाए तो जंसंग्या के मामले में हम लोग पूरी दुनिया को टॉप कर गए तो हम लोग क्या रहे संसाधन रहे कि आपके कमी से कहीं न कहीं कोई काम रुप जाए अपने आपको इतना काभील बना के रखना है तो अपना नीड प्रॉपर लेते रहेगा प्रॉपर आप वैलेंस मतलब भोजन वगर आगे अज कल के लड़का लोग जंग फूट खा कर चार्वों ब तो दर्देति गज़ेगा इसमें एड्लाली धन्सी ऐसीद के सब्सक्राइब ऋसीजीओ रॉटया कि ट्रवित जोसीं dur गरुट ब्रॉटार कंवलों कि हो अ उतना जागरों प्लेह नहीं था वकॉलें सब्सक्राइब बहुत अच्छा है जब NDA हो जाए इंटर्व्यू के लिए आईएगा आप लोग आपका है आपका हेटवाटर है तर्मल साब है यहां पे बहुत आप लोग को मोटिवेट करेंगे बहुत सारी चीज़ों को आपको बताएंगे जो ओल्यक्यू ऑफिसर लाइक वालिटी यह और रियल लाइक में भी उतारना है और इतना प्राण लेके जाना है कि जो डिसिप्लीन यहां सीखे हैं उसे आखरी दम तक अपने जीवन में लाभी करते रहेंगे जो यहां से हम लोग सीखके जाना है संग्या कि नेगा चले इसी के साथ हम अपनी बातों को यह रुखते ह जा हुआ